गुड बॉर्णिंग माइडियो स्टूडेंस हाउ यू विशे हमारा हिंदी आजम हिंदी व्याकरण में गाएं पालतू पशू हम करने जा रहे हैं पिक्चर में देखिए गाएं गाएं को गो माता भी कहते हैं तो चले आजम इसका निभन करेंगे गाएं गाएं एक पालतू पशू है यह चार पैरों वाला पशू है यह अपनी लंबी पूँच से कई काम करती है यह कई रंगों में पाई जाती है देखिए इसकी दो आखे और दो लंबे कान होते हैं यह हरी घास और भूसा खाती है इसका दूद पोश्टिक होता है इसे हम गो माता भी कहते हैं देखिए माइडियर स्टूडेंस ओनली एट लाइंस हैं बहुत इजी हैं जैसे जैसे आप नेक्स क्लास में होगे तब थोड़ा सा और चेंज मिलेगा आपको गाई के पस्ताव में बट इस टाइम आप सेक्ड स्टेंडर में हो बहुत इजी सा दिया हुआ है ताकि आप इ हिंदी व्याक्रण की नोट बुक में बिलकुत प्यारा प्यारा साफ साफ करना है ओके